चने की खेती करने वाले किसानों के लिए एक खुशखबर सामने आई है। इन दिनों चने के भावों में जोरदार उछाल आ रहा है। देश की अधिकांश मंडियों में चने के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से ऊपर बने हुए हैं। वहीं महाराष्ट्र की मंडियों में चने के भावों में जोरदार उछाल देखने को मिल रहा है। केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण मंत्रालय के एगमार्कनेट पोर्टल के मुताबिक शहादा मंडी में चने का सबसे ऊंचा भाव मिल रहा है। यहां बीते दिन चना का भाव दस हजार रुपये को पार कर गया। यहां चने का भाव दस हजार तीन सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका। इसी तरह महाराष्ट्र की चोपड़ा मंडी में भी चने का भाव दस हजार तीन सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल के आसपास रहा। वहीं पश्चिम बंगाल की मेदिनीपुर पश्चिम मंडी में नया चना आठ हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव से तो केरल की पलक्कड़ मंडी में चने का भाव आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल के भाव से बिका। इसके अलावा अन्य राज्यों की मंडियों में भी चने के भाव MSP से ऊपर बना हुआ है। केंद्र सरकार ने चने का MSP 2024 के लिए 5440 रुपये निर्धारित किया गया है। ऐसे में जिन किसानों ने अपनी चने की उपज का स्टॉक रखा हुआ है, वह इस समय बाजार में ऊंचे भावों पर चने की उपज बेचकर बेहतर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बाजार जानकारों के मुताबिक इस समय चने के भाव में बीते 10 दिनों के अंदर 200 से 300 रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी देखी गई है। इस बार चने की बुवाई कम होने से उत्पादन घटने की संभावना है। इस साल चने की पैदावार में करीब 15 प्रतिशत की गिरावट आ सकती है। उत्पादन घटने की आशंका में चने की कीमतों में तेजी दिखाई दे रही है। बाजार मांग अधिक होने से इसके बाजार भावों में तेजी बनी हुई है। बाजार एक्सपर्ट्स के मुताबिक शादियों के सीजन में मांग बढ़ने से चने के औसत भाव 6,350 और अधिकतम भाव दस हजार रुपये के पार पहुंच सकते हैं। चने की नई फसल आने में अभी समय है, इसे में अभी चने के भावों में तेजी बनी रह सकती है। नई फसल आने के बाद चने के भावों में गिरावट देखने को मिल सकती है। Bureau report, Market Times TV.